पांच राज्यों में होने वाले विधान सबाद चुनाव से पहले बड़ी ख़बर निकल कर सामने आई है चुनाव आयोग आज चुनाव की तारीक का एलान कर सकता है ख़बरों के मताबिक आज साड़े तीन वजे चुनाव आयोग एक प्रेस कांफरेंस करेगा जिसमें चुनावी तारीकों का एलान किया जाएगा माना जा रहा है कि चुनाव को बहुत ही शांती पूर तरीके से इसके साथ ही साथ सोसल डिस्टेंसिंग के साथ भी करवाय जाएगा मौजूदा समय में जिस तरह से कुरूना संकर्मन के मामले लगातार तेजी से बढ़ते जा रहे हैं इसको देखते वे चुनाव आयोग ना सरिफ कई गाइडलाइनस चारी कर सकता है बलकि एतिहात के तोर पर कई दिश्टा निर्देश भी जारी किया जाएगा वैसे देखा जा रहा है कि जल्द ही चुनाव होने वाले हैं और चुनाव से पहले तमाम राजनितिक पार्टी के नेताओं की तरफ से भी रैलियों पर जोर दिया जा रहा है हाला कि अब देखना ये होगा कि चुनाव आयो की तरफ से जो नई गाइडलाइन से जारी की जाएगी उसमें क्या कुछ नया देखने को मिलेगा लेकिन मौजूदा समय में ये देखा जा रहा है कि तमाम राजनितिक पार्टी के नेताओं ये देख रहे हैं कि कुरोना संकरमर तेजी से पहल रहा है इसको देखते वे कई राजनीतिक पार्टियों ने अपनी रेलियों को रद्ध भी कर दिया है अब देखना ये होगा कि क्या आने वाले समय में भी सत्ता पक्ष अपनी रेलियों को रद्ध करता है या नहीं SPN 9 न्योजरूम की रिपोर्ट